सर, सरकार आखिरी प्रस्ताव देकर रुक गई है कि अगर एक डेढ़ साल के लिए आप कानून स्थगित चाहते हैं तो हम स्थगित करने के लिए तैयार हैं, कमेटी बैठकर आगे की बातचीत कर ले, एमएसपी पर जो गारंटी चाहती है वो ले ले।
करेक्ट है।
अब बातचीत की गाड़ी आगे कैसे बढ़ेगी? क्या सरकार जल्दी कोई प्रस्ताव देने जा रही है किसानों को? क्योंकि अभी तो दोनों तरफ से मामला रुका हुआ है।
अभी तो कल उनकी बैठक है, ऐसा मैंने भी पढ़ा है। अगर बैठक होगी तो निश्चित रूप से अच्छे रास्ते पर ही जाएंगे, ये बहुत ज़्यादा देर नहीं चलेगा और किसान भी समझ जाएगा कि सच्चाई क्या है। आज जो आंकड़े पेश किए कि 13-14 में कितनी खरीद होती थी, 19-20 में कितनी हुई और 20-21 में कितनी हुई, उससे ही साफ हो रहा है कि किसान जितना तैयार करता है उतना माल की खरीद पैडी और गेहूं की और तिलहन और दलहन की भी सरकार कर रही है और जितनी जरूरी है उतनी करती है और उसको अच्छा भाव देती है।
क्या कुछ किसान संगठनों ने इसे ईगो इशू बना लिया है या ये किसान संगठनों के बीच ही एक पॉलिटिकल इशू बन गया है? क्योंकि हम देख रहे हैं मुखर तौर पर कुछ पॉलिटिकल पार्टीज अब इस किसान आंदोलन के समर्थन में उतर आई हैं। क्या कहती है और सरकार इसको कैसे व्यू करती है?
ऐसा है, जब आंदोलन इस दिशा में हो कि कल चर्चा होने वाली हो तो उस दिन ज़्यादा कमेंट न करना ही सबसे अच्छा होता है, क्योंकि उसी से हम आगे बढ़ सकते हैं और गलतफहमी नहीं पैदा नहीं होती है।
ठीक है प्रकाश जावड़ेकर जी, दूसरा मैं आपसे जानना चाहूंगा, जो बात हम लगातार सुन रहे थे, हमने भारतीय जनता पार्टी के मैनिफेस्टो में सुना कि आने वाले समय में हम 5 ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी का लक्ष्य पूरा करेंगे। क्या कोरोना जैसे पेंडेमिक के बाद क्या उस लक्ष्य से हम दूर हो गए?
नहीं नहीं, बिल्कुल दूर नहीं हो गए, लेकिन पेंडेमिक के कारण एक आध साल का इधर उधर हो सकता है, लेकिन हम समय पे 5 ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी बनेंगे। हम सही रास्ते पर लौट आए हैं और अगले 2-3 वर्षों में और इसका तेजी से विकास होगा, तब हम 5 ट्रिलियन डॉलर का उद्देश्य सफल करेंगे।
आपने 5 ट्रिलियन डॉलर की बात कही, फाइनेंस मिनिस्ट्री कह रही है कि इकोनॉमिक वी शेप में जा रही है, लेकिन क्रिटिक सरकार के कहते हैं कि वी से पहले एन शब्द आता है, एन मतलब नौकरी। उनका कहना है कि कोई ठोस या कंक्रीट नहीं है जिससे नौकरी जनरेट हो जाएगी। आपका क्या व्यू है इस क्रिटिसिज्म पर?
ये बताइए मुझे, इतना 5,71,000 करोड़ सड़क, बिजली, पानी और रेलवे और मेट्रो और फ्रेट कॉरिडोर और इंडस्ट्रियल इस्टेट और टेक्सटाइल पार्क और सब बनेगा, तो ये क्यों, कौन खड़ा करेगा?
क्या वहाँ नौकरी नहीं मिलेगी? और उसके लिए जो मांग होगी, जो सामान चाहिए, वो कारखानों में नौकरी नहीं होगी? ये क्या मशीन से बनेंगे सब? तो ये तो रोजगार पैदा करने वाली योजना है और इंफ्रास्ट्रक्चर में सुविधा भी बढ़ती है और रोजगार भी बढ़ता है और अर्थव्यवस्था चल पड़ती है।